नमस्कार दोस्तों, Awesome Garden में मैं राकेश आपका फिर से स्वागत करता हूँ। जा रहे हैं।
कि रोज़ के जो सीड आते हैं ऑनलाइन, उनको हम कैसे ग्रो कर सकते हैं, या फिर हम सीड को खुद के प्लांट से भी हार्वेस्ट करके उनसे हम अपना प्लांट ग्रो कर सकते हैं।
दोस्तों, जो रोज़ के सीड होते हैं उनको थोड़ा सा ग्रो करना मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन नामुमकिन कुछ भी नहीं। जस्ट थोड़ी सी नॉलेज और थोड़ी सी मेहनत और थोड़ी सी केयर की ज़रूरत होती है। तो चलिए अब हम बात करते हैं रोज़ के सीड के ऊपर कि हमें उसके कुछ स्टेप हैं, वो स्टेप हम कैसे ले सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। आइए उस पर बात करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए जब गुलाब के जो हिप्स होते हैं वो ऑरेंज कलर के हो जाएं तो उनको तोड़ लें और उनमें से रोज़ के सीड जो हैं वो आप कलेक्ट कर सकते हैं। और जैसे मैंने दिखाया हुआ आपको पिक्चर में दिख रहा है, उसी तरीके से हम रोज़ के सीड को जो इसका हिप्स है उसको हम तोड़ लेंगे और उसमें से सीड को निकाल लेंगे। और सीड को निकालने के बाद अब जैसे आपको पिक्चर में दिख रहा है उस पर जो कुछ पल्प लगा होता है ऑरेंज कलर का, तो उस पल्प को हम साफ़ पानी से धो लेंगे। और धोने के बाद हम जो सबसे पहला स्टेप जो आता है धोने के बाद, अगर आपने ऑनलाइन ख़रीदे हैं तो आपको वाटरिंग में वाटर में धोने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो पहले से ही एंटी फंगल पाउडर में सोल्यूशन किए हुए होते हैं। तो दोस्तों, अब जो सबसे पहला स्टेप आता है वो आता है कि सीड को सोक करना है, कि हम उसको पानी में डालेंगे। और दोस्तों क्या करना है, हमें एक कप पानी लेना है। एक कप पानी में हम एक चम्मच जो है वो हाइड्रोजन पेरोक्साइड डालेंगे। हाइड्रोजन पेरोक्साइड दोस्तों क्या होता है कि जैसे हम मेडिकल स्टोर से एक हाइड्रोजन की बोतल आती है, शीशी आती है हाइड्रोजन की, कोई ख़ास महंगी नहीं होती, सस्ती होती है। तो आप वो मेडिकल स्टोर से ले आइए और उसको मेडिकल स्टोर से लाने के बाद आप उसमें एक कप पानी में आप उसमें एक चम्मच डाल दीजिए और जो आपके सीड हैं उनको आप उस पानी में डाल दीजिए। एक से डेढ़ घंटा उन्हें उसमें भीगे रहने दीजिए। एक से डेढ़ घंटा बाद उन्हें निकालने के बाद साफ़ पानी से धो लीजिए। तो हमारा जो पहला स्टेप था वो कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं दूसरे स्टेप की। दूसरा स्टेप क्या है कि आप एक पेपर टॉवल लें, जिसे पेपर टॉवल भी कहते हैं, टिश्यू पेपर भी कहते हैं। आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, बट अखबार या कागज़ यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें इतना ज़्यादा आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। क्योंकि जो पेपर टॉवल होता है या फिर टिश्यू पेपर होता है उसमें ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है। और टिश्यू पेपर को आप एयर टाइट डिब्बे में या फिर जो एयर टाइट जिप लॉकर बैग होते हैं, पॉली बैग होते हैं जो जिप लॉकर, वो यूज़ कर सकते हैं। आप उसमें डालिएगा सीड पेपर टॉवल को, और पेपर टॉवल को डालने के बाद उसमें सीड रख दीजिए।
जैसा आपको पिक्चर में दिख रहा है उसी तरीके से हम सीड को रखेंगे। और सीड को रखने के बाद उसमें हम पानी का जो है वो हल्का सा शावर कर देंगे ताकि जो हमारा पेपर टावल है या फिर टिश्यू पेपर है वो अच्छे से मॉइस्ट हो जाए। और फिर दोस्तों हमें क्या करना होगा कि जैसे ऊपर से एक और पेपर टॉवल लग, डाल देंगे उसके ऊपर, या फिर एक और रखकर उसके पेपर टॉवल या फिर टिश्यू पेपर, और उसके ऊपर हम दोबारा से स्प्रे कर देंगे ताकि जो हमारे दोनों ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों जो पेपर टॉवल हैं वो अच्छे से मॉइस्ट हो जाएं। और then हम एयर टाइट डिब्बे को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद हमारा जो दूसरा स्टेप है वो कंप्लीट होता है। बंद करने के बाद उसको हम रेफ्रिजरेटर में लगा देंगे। और रेफ्रिजरेटर में रखने के बाद दोस्तों ऐसी जगह उसको ना रखें जहाँ पर फ्रूट या फिर सब्जियाँ रखी जाती हैं। आप जो फ्रीज़र होता है जहाँ जिसमें बर्फ़ जमती है उसके जस्ट नीचे रख सकते हैं, या फिर आप फ्रीज़र में रख सकते हैं। या तो आप फ्रीज़र में रखिए या फिर फ्रीज़र के जो जस्ट नीचे जो रैक होता है उसमें आप रख सकते हैं। तो दोस्तों तीसरे स्टेप की बात करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जैसे हम सीड लेके आते हैं तो उसमें कुछ किस्में होती हैं जो जल्दी ग्रो कर जाती हैं, जल्दी अपनी स्प्राउटिंग स्टार्ट कर देती हैं, और कुछ किस्में जो होती हैं वो थोड़ा सा लेट स्प्राउटिंग स्टार्ट करती हैं। दोस्तों इसको ग्रो होने में कम से कम चार वीक से और सोलह वीक तक लग सकते हैं, यानी एक महीना से और सोलह वीक तक हम हमें वेट करना होगा इसकी स्प्राउटिंग स्टार्ट करने का। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे समझ लग रहा होगा। अगर फिर भी आपकी कुछ क्वेरीज हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अब क्या करना है आपको कि इसमें जैसे चार पाँच दिन में एक बार उसको खोलकर ज़रूर देखना है ताकि जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो पाँच सात मिनट के लिए डिब्बी को खोल देना है ताकि जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो उड़ जाए। और उसमें आप अगर आपको पेपर टॉवल जो है वो थोड़ा ड्राई लगे तो आप उसमें एक दो ड्रॉप जो है वो पानी की डाल सकते हैं ताकि वो दोबारा से मॉइस्ट हो जाए, गीला हो जाए, और उसमें आपको मॉइस्चर बनाकर रखना है। अब क्या होता है जैसे इसमें अब आपको एक और बात मैं बताता हूँ कि सीड से ग्रो करना गुलाब को थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन नामुमकिन कुछ भी नहीं। लेकिन जो ऑनलाइन कुछ सीड आते हैं वो कुछ पहले से ख़राब हो जाते हैं या फिर उनकी आ, कुछ टाइम होता है कि इतने टाइम के अंदर वो लगाने ज़रूरी होते हैं, तो ये पता नहीं चल पाता। तो हमें क्या करना होगा कि जैसे कुछ सीड हैं वो लगभग सत्तर परसेंट सीड जो आते हैं वो ख़राब हो जाते हैं, तीस परसेंट ही ग्रो हो पाते हैं। और जब छोटे प्लांट होते हैं वो उनकी बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ती है और केयर के बाद भी उनमें से एक दो प्लांट तो डेड हो ही जाता है। मान लो हमने दस सीड लगाए, दस में से तीन ही ग्रो होंगे और तीन में से हम बहुत अच्छी केयर करते हैं तो एक दो प्लांट हमारा ख़राब भी हो सकता है और चल चलने को तीनों भी चल सकते हैं अगर उनका सीड अच्छे से हेल्दी है तो। अब दोस्तों बात करते हैं कि जब सीड का आपको ये लगे कि या तो फोर वीक के बाद या फिर सिक्सटीन वीक के बाद जब आपको ये लगे कि इसमें से कुछ जैसे ऊपर का जो छिलका ब्लैक कलर का होता है सीड का, वो फटने लग गया है और उसमें से कुछ रूट्स टाइप बाहर निकलने लगा है तो आप मिट कोकोपीट लीजिए, कोकोपीट में कुछ कंपोस्ट ऐड कीजिए और जो सीडलिंग ट्रे है या फिर जो प्लास्टिक के डिस्पोजेबल ग्लास आते हैं उनके नीचे आप छेद कर लीजिए, उसमें भर लीजिए और भरने के बाद उसमें ऊपर से आप बहुत ही सावधानी के साथ उस सीड को उठाएँगे पेपर टॉवल से और उस छोटा सा गड्ढा करके मैक्सिमम आधा इंच गहरा ही दबाना है, ज़्यादा गहरा नहीं होना चाहिए, सिर्फ जो आधा सेंटीमीटर होता है आधा सेंटीमीटर ही हम उसको डालेंगे और ऊपर से कोकोपीट की एक लेयर बना देंगे और ऊपर से हम शावर की मदद से थोड़ा-थोड़ा पानी छिड़कते रहेंगे। डेली हमें पानी उसके ऊपर छिड़कते रहना है। चार से पाँच दिन में या फिर मैक्सिमम वन वीक में आपको जो प्लांट है वो ऊपर स्प्राउट निकलता हुआ आपको दिखाई देगा। और उसको निकलने के बाद हम अच्छे से उसकी केयर करेंगे और उसमें डेली आप वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग हमें वही शावर से करनी है, हल्की वाटरिंग रखनी है, ओवर वाटरिंग नहीं करनी। ओवर वाटरिंग करेंगे तो जो हमारा प्लांट है वो डेड हो जाएगा, मर जाएगा, क्योंकि अभी वो बहुत छोटा है। और दोस्तों शावर यही उसकी केयर है। जब सीड ग्रो हो जाएगा तो उसको जब चार पांच पत्तियां आ जाएं तो उसको आप अच्छी सॉइल में लगा सकते हैं। सॉइल में लगाने के बाद जैसे हम उसको ट्रांसप्लांट कर देंगे तो जैसे छोटे जो प्लांट होंगे, जैसे हम छोटे गिलास में लगा रहे हैं तो उसको हम इंडोर रखेंगे, आउटडोर नहीं रखेंगे, क्योंकि आउटडोर जो है वो प्लांट जल्दी डेड हो जाएगा। तो हम उसको इंडोर ही प्लेस करेंगे और जब वो चार पांच पत्तियाँ आ जाती हैं तब भी उसको इंडोर रखेंगे, एक आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए उसको धूप दिखाएंगे, देन दोबारा वापस हम उसको इंडोर ले आएंगे। तो जब प्लांट हमारा थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो फिर हम उसको आउटडोर प्लेस कर सकते हैं। तो दोस्तों यही सीड ग्रो करने का इसका एक तरीका है कि गुलाब के सीड को इसी तरह से ग्रो किया जा सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं प्लांट से रिलेटेड, गार्डनिंग से रिलेटेड हिंदी में वीडियो आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।